हेलो फ्रेंड्स, मैं जयप्रकाश आप सब लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल JP Hydraulic Circuit में स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम किस तरह से अपने सर्किट में पता कर सकते हैं, मतलब हम हमारी जो गाड़ी है उसमें हम पता कर सकते हैं अपने सिस्टम के प्रेशर को देख के कि हमारा Accumulator चार्ज है नहीं है, कितना चार्जिंग है, ये सब पता कर सकते हैं। ये हम देखने वाले हैं कि किस तरह से पता करेंगे। जैसे हमारे Accumulator में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ हो रहा है, ठीक है, प्रेशर नहीं बन रहा है सही से, तो वो हम वहाँ पे चेक कर सकते हैं अपने सिस्टम को प्रेशर देख देख के। जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग में, वहाँ अपन चेक कर सकते हैं और उसको कैसे चेक करेंगे, क्या करेंगे, वो सब आज की इस वीडियो में हम देखेंगे और उस सर्किट में आपको वो चीज़ दिखाएंगे कि किस तरह से आप जैसी गाड़ी स्टार्ट करेंगे वैसी आपको Accumulator का जो charging pressure है वो पता चल जाएगा कि ये हमारे Accumulator कितने पे प्री चार्ज है, इसका प्री चार्ज प्रेशर कितना है वो पता चल जाएगा। ठीक है, तो यही सब हम देखने वाले हैं। तो बने रहिए मेरे वीडियो में और इसे लाइक, शेयर और Subscribe करना मत भूलिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा Accumulator, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बात किया था Accumulator के ऊपर, ठीक है। तो ये हमारा ब्लेडर, इसको थोड़ा देख लेते हैं एक एक बार फिर से, ठीक है। ये Accumulator, ये हमारा आउटर बॉडी, ठीक है, इसका सेल। उसके बाद फिर ये हमारा ऊपर हमारा चार्जिंग के लिए है गैस वॉल। इसके बाद फिर ये आते हैं पूरी वॉल बॉडी, ठीक है। और ये हमारा एंटी एक्सट्रूजन, ये वाला जो दिख रहा है आपको एंटी एक्सट्रूजन रिंग है ये, ठीक। उसके बाद फिर ये हमारा ओ रिंग, जो कि अगर वहाँ से भी लीक होता है, जैसे कि पिछली वीडियो में बताया था, तो ये हमारा ओ रिंग प्रिवेंट करेगा। और ओ रिंग को ये जो है हमारा स्पेसर है ये नीचे, ये देखिए स्टील वाली, ठीक, और उसके नीचे चेकनेट है ये, ठीक है। तो स्पेसर क्या करता है, ये ओ रिंग को अंदर के साइड में दबा के रखता है, पुश करके रखता है अंदर, ताकि ओ रिंग बाहर ना निकल जाए, ठीक है। तो अंदर से कुछ लीक होगा तो ये एंटी एक्सट्रूजन रिंग उसको प्रिवेंट करेगा, और उससे भी अगर हल्का फुल्का अगर कुछ लीक होता है तो ओ रिंग हमारा ऑयल को बाहर नहीं आने देता यहाँ से, ठीक, जिससे हमारा प्रेशर अंदर बना रहता है। और ये हमारा चेकनेट है जो सब चीज़ को इसको पकड़ कर रखता है पूरे को, ठीक। ये तो हम पूरे पिछले वीडियो में ही देख चुके हैं, ठीक है। अब चलते हैं, देखिए हमने इसको जैसे कि प्री चार्ज कर दिया, ठीक, ये पूरा बैठ गया नीचे, ठीक, प्री चार्ज कर दिया। जितना हमें रिक्वायरमेंट है, मान लीजिए तीस बार, पैंतीस बार, पचास बार, जितने पे भी आपका है, ठीक है। हमने नाइट्रोजन सिलेंडर लगाया और इसको Accumulator को चार्ज कर दिया, ठीक है। अब चार्ज कर दिया, लेकिन अब क्या होता है, अब देखिए चार्ज भी जब करते हैं हम, ठीक है, अपने Accumulator को, तो चार्ज करने के बाद हमें क्या करना पड़ता है, उसको एक बार चेक करना पड़ता है कहीं लीक तो नहीं हो रहा है। तो सॉफ्ट सॉल्यूशन रहता है, ठीक है, उस सॉफ्ट सॉल्यूशन से हम इसको चेक करते हैं कि कहीं नाइट्रोजन हमारा लीक तो नहीं कर रहा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ये करना ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर हमारा लीक हो रहा था आज प्रॉब्लम नहीं करेगा, कल प्रॉब्लम नहीं करेगा, लेकिन महीने भर बाद, बीस दिन बाद ये कैसा है कि प्रॉब्लम करना चालू कर देगा। फिर आप बोलेंगे कि चार्ज तो अभी किया था, ठीक है। तो ये हमें स्टार्टिंग में जैसे हम चार्ज करते हैं वैसे ही हमें ये चेक करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। कोई भी सॉफ्ट सोल्यूशन लेके उसका झाग वगैरह बना के हम यहाँ पर ला के देख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हम ये चेक करते हैं। अब चलिए सर्किट पे चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि हम किस तरह से पता कर सकते हैं कि हमारा Accumulator कितने पे चार्ज है अपने system pressure को देख के ही, ठीक है। या फिर हमारे से कहीं Accumulator डिस्चार्ज तो नहीं हो गया है, तो देखेंगे सारा। ये देखिए, ये हमारा सर्किट है। इसमें देखिए, अब इसमें क्या है कि ये दो Accumulator है, ठीक है। इसको हमने किया है पच्चीस बार पे, पहले वाले को प्री चार्ज, ठीक है, और इसका जो प्री चार्ज प्रेशर रखा है वो हमने पचास बार रखा हुआ है, ठीक है, ये पचास बार है। अभी इसको हम करेंगे स्टार्ट सर्किट को और देखेंगे कि हमें कैसे पता चलता है स्टार्ट करते ही कि हमारा प्री चार्ज प्रेशर Accumulator में कितना है, ठीक है। देखिए जैसे हम इसको स्टार्ट करेंगे पंप को, या हमने ये लगा के रखा है शटअप वॉल, जिससे कि या फिर अपने जैसे अगर हम इसको स्टार्ट करेंगे या फिर हमने इसको सीधा रख देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। हम इसको पहले स्टार्ट करेंगे, बाद में इसको ओपन करेंगे। तो जैसे ही इसमें प्रेशर जाएगा ना, तो यहाँ आपको क्या दिखेगा कि जो प्रीचार्ज प्रेशर होगा वो यहाँ पे तुरंत विद इन सेकेंड, यहाँ पे एक सेकेंड के अंदर यहाँ प्रेशर बनना चाहिए उतना, जितना प्रेशर प्रेशर यहाँ दिखाएगा स्टार्टिंग में, ठीक है, पंप स्टार्ट करते ही जिस भी लाइन में जैसे प्रेशर जाएगा वैसे ही वो हमारा प्रीचार्ज प्रेशर होगा कि इतने पे हमारा जो है Accumulator वो चार्ज है, ठीक है। अगर उतना नहीं हो रहा है, जैसे हमने इसको पच्चीस पे किया, अगर पच्चीस पे नहीं हो रहा है, ये बीस पे हो रहा है या फिर दस पे हो रहा है, और फिर धीरे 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 उसमें टाइम लग रहा है काफ़ी उसको प्रेशर बढ़ने में, ठीक। तो इसका मतलब है कि या तो हमारा नाइट्रोजन लीक हो गया है, ठीक, या फिर चार्ज यहाँ नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब हमारा ब्लेडर फट गया है, या फिर हमारा पूरा ही नाइट्रोजन निकल गया है। या फिर अगर धीरे धीरे चार्ज हो रहा है, दस से स्टार्ट हो रहा है, इसका मतलब हमारा पच्चीस पे हमने किया था, पंद्रह परसेंट हमारा जो पंद्रह पंद्रह बार है वो हमारा नाइट्रोजन लीक कर चुका है, ठीक है। तो इस तरह से हम देख कर देख सकते हैं। तो अभी आपको रन करके दिखाते हैं कि किस तरह से हम इसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसको रन करके देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी हमारा सर्किट रन कर रहा है, ठीक है, हमारा पंप चल रहा है प्रेशर रिलीफ के थ्रू, क्योंकि यहाँ शटअप वॉल लगा है तो आगे नहीं जा सकता है, बंद है अभी शटअप वॉल दोनों का, ठीक है। तो प्रेशर रिलीफ वॉल के थ्रू हमारा प्रेशर अभी टैंक में जा रहा है सीधे। अब देखिए, अब इसको जैसे हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ देखिए कितना प्रेशर दिखा रहा है, ठीक है। ये हल्का सा ओवर गेज दिखा रहा है, यहाँ पे पॉइंट फाइव बार दिखा रहा है ओवर गेज, ठीक है। अब देखिए इसको स्टार्ट करेंगे तो कितना होगा यहाँ पे, देखिए सीधा पच्चीस से स्टार्ट हुआ, ठीक है, ठीक है, सीधा पच्चीस से स्टार्ट हुआ था ये, ठीक। अभी देखिए, अभी इसको करते हैं थोड़ा सा रोक के, इसको फिर से डाउन करके देखते हैं इसका प्रेशर, ठीक। देखिए हमारे Accumulator में प्रेशर है तो ये बिना पंप के भी चल रहा था अभी। अभी देखिए फिर से करते हैं इसको, देखिए सीधा पच्चीस से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये है इसका, अब इसका प्रेशर डाउन कर देते हैं, ठीक है।
तो इस तरह से है ये कि आपको स्टार्ट करते ही पता चल जाएगा, जैसी पंप आप स्टार्ट किए वैसी आपको जो प्री चार्ज प्रेशर है आपके Accumulator का वो सीधा वहाँ सुई आपकी सीधी जाएगी, प्रेशर की सुई जो है वो सीधा आपकी जाएगी वहाँ पे 25 बार पे, विद इन सेकेंड वो आपको मिलना चाहिए। अगर आपको नहीं मिल रहा है इसका मतलब आपका Accumulator लीक हो गया या तो फिर ब्लैडर फट गया है आपका, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं कि यहाँ आपको कितना दिखता है, ठीक, यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये देखिए स्टार्ट करते ही कितना प्रेशर आएगा, ये देखिए सीधा 50 से स्टार्ट हुआ ये, इसका मतलब इसमें कितना प्रेशर है, 50 बार प्रेशर है, प्री चार्ज प्रेशर है, 50 बार पे प्री चार्ज है। स्टार्ट करते ही आपको जैसे ही उस लाइन में प्रेशर गया सीधा आपको 50 मिला, सीधा प्रेशर। तो इसलिए भी Accumulator यूज़ करते हैं कि आपको इंस्टेंट प्रेशर मिलता है, प्रेशर सीधा आपको 50 बार मिला यहाँ पे, ठीक है। देखिए अभी इसको बंद करके एक बार और दिखाते हैं आपको, इससे आपको क्लियर हो जाए थोड़ा। इसका प्रेशर थोड़ा डाउन करते हैं। देखिए Accumulator का कितना फ़ायदा है, पंप आपका नहीं चल रहा फिर भी आपको प्रेशर मिल रहा था यहाँ पे, ठीक है, आपका एक्चुएटर काम कर रहा था। अभी देखिए फिर से करते हैं, फिर से ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ये देखिए सीधा 50 से स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो ये है आपका प्री चार्ज, ठीक है। इतना जैसे ही आपने स्टार्ट किया आपको दिखेगा सुई में सीधा कि हाँ भाई प्रेशर गेज में आपको दिखेगा कि इतना बार है, ये सीधा स्टार्टिंग में इनिशियल में इतना आ रहा है। तो जैसे ही आप Accumulator में आप प्रेशर डालते हैं उस टाइम भी आप देख सकते हैं आपके सिस्टम में भी कि चार्ज जैसे आप गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं, पंप आपका रोटेट कर रहा है, पंप जैसे ही स्टार्ट हो रहा है वैसे ही आपका इतना प्रेशर मिल रहा है कि नहीं, इतना प्रेशर मिल रहा है, इसका मतलब इतना आपका प्रीचार्ज प्रेशर है Accumulator में, तो इससे आप पता कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आप देखते हैं एक और सर्किट में आपको दिखाते हैं, ठीक है, जो ब्रेक वाला सर्किट था उसमें आपको देख के समझ में आ जाएगा कि ये उसका प्रीचार्ज प्रेशर कितना है, ठीक है। ये देखिए ये हमारा सर्किट है, जैसे ही हम इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ हमारा उतना प्रेशर बिल्डअप हो जाएगा सीधा। देखिए अब इसको रन करके दिखाते हैं आपको, यहाँ आप देखेंगे, देखिए 40 से प्लस हुआ, ये 40 से स्टार्ट हुआ, ठीक है। अभी आपको रन स्टॉप करके दिखाते हैं, थोड़ा जूम करते हैं इसको। देखिए अब इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे जैसे पंप स्टार्ट होगा और प्रेशर कितना जाएगा, सीधा 40 से स्टार्ट हो रहा है, देखिए। तो ये हमारा प्रीचार्ज प्रेशर इसका 40 है, ठीक। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको इससे कुछ सीखने मिला होगा और समझ में आया होगा कि हम प्रीचार्ज प्रेशर अपने रनिंग गाड़ी में भी, अपने जो केबिन में हमारे जो प्रेशर गेज लगा होता है, ठीक है, Accumulator से, उससे हम कैसे पता चल कर सकते हैं, फिर हमारे सिस्टम से जो मेन लाइन से जो लगा होता है उससे हम कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा प्रीचार्ज प्रेशर कितना है, हमारा नाइट्रोजन लीक हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है, क्या प्रॉब्लम है, ये आप वहीं से एक आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए धन्यवाद, और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद।